नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर, रिया सिन्हा आपके साथ है। एक खुशखबरी आई थी देश के लिए कि देश भर में एक करोड़ से ज़्यादा लोग वैक्सीनेटेड हो चुके हैं, लेकिन वहीं दूसरी ओर इस वक्त जो आशंकाएँ जताई जा रही है कि सितंबर के अंतिम तक, सितंबर माह के अंतिम तक फिर से कोरोना दस्तक देगा और हो सकता है कि कई लोग इसके चपेट में आ जाएं। आपको बता दें कि इसकी शुरुआत हो चुकी है। केरल में जिस तरीके से केसेस बढ़ रहे हैं वो चिंताजनक है। अकेले कर कल केरल में इकतीस हज़ार कुछ केसेस जो हैं वो पाए गए हैं, जिसमें से दो सौ लोगों की लगभग मृत्यु भी कल चौबीस घंटे के भीतर हो गई है। और ये काफ़ी चौंका देने वाली बात है कि अकेले केरल एक ऐसा राज्य है जहां इतने सारे केसेस आ रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है वहाँ? इसके अलावा और भी कुछ पांच राज्य हैं, जो टॉप पांच राज्य हैं जहां केसेस लगातार बढ़ रहे हैं। लेकिन हम बिहार की बात करते हैं तो बिहार में फ़िलहाल उतने केसेस नहीं हैं, लेकिन एक जानकारी आपको जाननी चाहिए कि जहां बिहार में केसेस न के बराबर थे, दो तीन केसेस आ रहे थे, और अब उसी बिहार में केसेस अचानक से बढ़ने भी लगे हैं। सत्तर प्लस केसेस जो है टोटल हो चुका है बिहार में, जिसमें पटना भी शामिल है, बाकी डिस्ट्रिक्ट्स भी शामिल हैं। तो कुछ ऐसे ज़िले थे जो कोरोना मुक्त हो चुके थे, अब उन ज़िलों में भी कोरोना जो है दस्तक दे चुका है। संभलने की बहुत बहुत ज़रूरत है, क्योंकि अगर हम आज संभलते नहीं हैं तो आगे हमारे ही काम में बाधाएं आएंगी। आपको बता देते हैं सबसे पहले कि जब कोविड आया तो सबसे ज़्यादा नुकसान किसे हुआ? एक आम आदमी को। Lockdown झेलना पड़ा हमें, दो दो बार, तीन तीन बार हमने Lockdown झेला है, उसके बावजूद सिचुएशंस नहीं सुधरे थे। और वहीं अगर हम स्टूडेंट्स की बात करते हैं तो उन्हें कितने प्रॉब्लम हुए हैं, उनके रिजल्ट्स में देरी हो रही है, नौकरियां नहीं लग पा रही है, और अब फिर से चूँकि केसेस आने लगे हैं तो ये चीज़ें हमें डरा रही है। यह वीडियो हमें आ, हमने इसलिए नहीं बनाया है ताकि आप फिर मिसगाइड हो सकें और कोविड के कारण आप चिंता में आ जाएं और अपनी प्रक्रियाएं जो है उन सभी चीज़ों को लेकर चिंता करने लगे। ये वीडियो आपको इसीलिए हम बता रहे हैं इस वीडियो के थ्रू इस चीज़ के बारे में कि केसेस अचानक से बढ़ने लगे हैं, ताकि आप अभी से संभल जाएं और आपकी जितने भी चीज़ें हैं उसको लेकर जल्द से जल्द आवाज़ उठाएं, क्योंकि सरकार को एक बहाना भी चाहिए एक तरह से कि उनके पास अगर ये बहाना आ जाएगा कि कोविड केसेस आ चुके हैं, थर्ड वेव आ चुका है, तो वो सारी प्रक्रियाओं में फिर से ताला लटका देगा। तो यह बातें जाननी बहुत ज़रूरी है। आपको हम कुछ केसेस बताते हैं कि किस प्रकार से कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा केसेस आ रहे हैं। सबसे पहला नंबर पे है केरल, जहां इकतीस हज़ार दो सौ पैंसठ मामले आए हैं, और फिर है महाराष्ट्र, जहां चार हज़ार आठ सौ इकतीस मामले आए हैं चौबीस घंटे के अंदर। उसके बाद हम आपको बता दें तमिलनाडु में एक हज़ार पाँच सौ इक्यावन मामले आए हैं, आंध्र प्रदेश में एक हज़ार तीन सौ इक्कीस मामले आए हैं और कर्नाटक बेंगलुरु में एक हज़ार दो सौ।
उनतीस मामले आए हैं। तो अकेले ये पांच राज्य हैं जो बहुत सारे केसेस लेकर आ रहा है और ऐसे में चिंताएं बढ़ गई है। उड़ीसा में भी अब केसेस थाउजेंड प्लस होने वाले हैं, 850 जो टोटल जो है केसेस आए हैं और बीते 24 घंटे में 500 लोगों की मौत हुई है भारत में। ताज्जुब की बात यह है कि जब इतने तादाद में लोग वैक्सीनेटेड हो रहे हैं तो भी केसेस कैसे बढ़ रहे हैं और मृत्यु दर भी बढ़ रहा है, रिकवरी रेट भी उस मुकाबले कम हो गया है। और यही चीज़ें चिंताजनक है कि आखिर ऐसा हो क्या रहा है, हुआ क्या है बीच में, क्या अभी तक पता नहीं चल पाया है कि कोरोना से कैसे लड़ना है, क्या अभी तक ये पता नहीं चल पाया है कि वो वैक्सीन हमें कितना तृप्त करती है, क्या उस वैक्सीन से हम बच सकते हैं या कुछ और ऐसा उपाय है, क्या वैक्सीन सिर्फ हमें इम्यूनाइज कर रही है और इतनी इम्यूनिटी प्रोवाइड नहीं कर रही है कि अगर थर्ड वेव आता है तो हम उसके चंगुल में आ जाएंगे। तमाम सवाल उठते हैं और आपको यह अहम हम बात बता रहे हैं कि कोविड केसेस बढ़ने लगे हैं, तो संभल के रहने की ज़रूरत है। खुद से सेफ्टी लाइए और अगर हम खुद से सेफ्टी लाने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है कि हमारे राज्य में वो दस्तक ना दे पाए और दस्तक देने से पहले हम उससे रिकवर हो जाए। तो ये सवाल मत उठाइएगा कि अब चुनाव है तो हम बात क्यों नहीं कर रहे, पंचायत चुनाव भी है, ये भी एक अहम बात है, इसके कारण भी प्रक्रियाएं रुक रही है। कोविड की भी बातें कही जा रही है, तो अब आयोग के पास एक नया बहाना हो सकता है, आपके जितने भी विभिन्न आयोग हैं कि कोविड थर्ड वेव आ रहा है या पंचायत चुनाव है, तमाम बहाने मिल सकते हैं। तो इसके लिए भी खास तौर से हम यंगस्टर्स हैं, हमें समझने की बहुत ज़रूरत है कि कोविड एक्चुअली में एग्जिस्ट करता है और अगर कोविड एग्जिस्ट करता है तो हमें उससे बचने की भी ज़रूरत है। तो इस वीडियो में इतना ही, और भी खबरों के साथ आप बने रहे न्यूज़ पीआर पर। धन्यवाद।